वह बहुत तन्मयता से कारागार में देवकी के साथ लेटी नवजात आठवीं बच्ची योगमाया और कंस की कहानी सुन रही थी। उसे बहुत आनंद आया जैसे ही कंस ने योगमाया को मारने के लिए उठाया और वह उसके हाथ से फिसलकर उड़ गई। यह भविष्यवाणी कर कि तुझे मारने वाला जन्म ले चुका है। टीवी पर आने वाले सीरियल का यह दृश्य सुन उसे बहुत अच्छा लगा। वह सोचती थी कि कंस भी कितना दुष्ट था जो एक नवजात लड़की को मारने से भी न चूका। धीरे से उस भारी आवाज ने बोला कि लड़का है या लड़की? तो दूसरी ओर से आवाज आई, धीरे बोलो, जेल करवाओगे क्या? और पहले दस हजार काउंटर पर जमा करवा के आओ। वह असमंजस में पड़ गई, जेल करवाओगे क्या? उसके दिमाग में ये वाक्य बार बार कौंध रहा था। वह सोचने लगी कहीं कंस तो नहीं आ रहा, इसीलिए उसकी मां के भी सिसकने की आवाज आ रही है। उसने फिर सुना उस भारी आवाज को, अगर इस बार भी टेस्ट में लड़की दिखी तो फिर से रोना धोना शुरू कर देना। बस कुछ समय ही लगेगा टेस्ट और उसके बाद की कार्रवाई में। इस पर उसने अपनी मां को रोते स्वर में सुना, कंस हो तुम, एक कृष्ण के लालच में मेरी कितनी योगमाया की बलि दोगे। उसकी मां की आवाज फिर दब गई जब बाहर जाते एक ऑटो जिसमें बड़ा सा स्पीकर लगा था, उसमें से एक व्यक्ति जोर जोर से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और कन्या भ्रूण हत्या से जुड़े कानून और उससे जुड़ी सजा के बारे में बताता हुआ जा रहा था।